कोहली की कप्तानी में 24 रन से जीता बेंगलुरु, सीजन की तीसरी जीत हासिल की। प्लेसिस विराट की 50 के बाद सिराज की दमदार गेंदबाजी। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने इंडियन प्रीमियर लीग 2023 के 27वें मुकाबले में पंजाब किंग्स पीबीकेएस को 24 रनों से हरा दिया है। इस मैच में विराट कोहली बेंगलुरु की कप्तानी कर रहे थे। इस हफ्ते पांचवीं टीम ने घर में मैच गंवाया है। पंजाब से पहले बुधवार को जयपुर में राजस्थान, मंगलवार को हैदराबाद में एसआरएच, सोमवार को बेंगलुरु में आरसीबी और रविवार को अहमदाबाद में डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस को पराजय झेलनी पड़ी है। कोहली की कप्तानी में 24 रन से जीता बेंगलुरु, सीजन की तीसरी जीत हासिल की। प्लेसिस विराट की 50 के बाद सिराज की दमदार गेंदबाजी। चंडीगढ़ 23 मिनट पहले एक बज के चार मिनट मोहम्मद सिराज ने चार विकेट चटकाए। उन्होंने अथर्व तायरे, लियाम लिविंगस्टोन, हरप्रीत बरार और नाथन एलिस के विकेट लिए। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने इंडियन प्रीमियर लीग 2023 के 27वें मुकाबले में पंजाब किंग्स पीबीकेएस को 24 रनों से हरा दिया है। इस मैच में विराट कोहली बेंगलुरु की कप्तानी कर रहे थे। इस हफ्ते पांचवीं टीम ने घर में मैच गंवाया है। पंजाब से पहले बुधवार को जयपुर में राजस्थान, मंगलवार को हैदराबाद में एसआरएच, सोमवार को बेंगलुरु में आरसीबी और रविवार को अहमदाबाद में डिफेंडिंग चैंपियन गुजरात टाइटंस को पराजय झेलनी पड़ी है। ये बेंगलुरु की इस सीजन की तीसरी जीत है। टीम पॉइंट्स टेबल के पांचवें नंबर पर आ गई है। देखिए पॉइंट्स टेबल। चंडीगढ़ के पीसीएआईएस बिंद्रा स्टेडियम में पंजाब ने टॉस जीतकर बॉलिंग चुनी। बेंगलुरु ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 20 ओवर में चार विकेट पर एक सौ चौहत्तर रन बनाए। जवाब में पंजाब 18.2 ओवर में 150 रन पर ऑल आउट हो गई। आज डबल हेडर डे है और दिन का दूसरा मुकाबला दिल्ली कैपिटल्स डीसी और कोलकाता नाइट राइडर्स केकेआर के बीच कुछ देर में दिल्ली के अरुण जेटली मैदान पर शुरू होने जा रहा है। पढ़े मैच की प्रीव्यू रिपोर्ट। मैच के टर्निंग पॉइंट्स। पहला, सिराज की गेंदबाजी। मोहम्मद सिराज ने सटीक गेंदबाजी की। पहले उन्होंने पंजाब को पावरप्ले में दो झटके दिए। उसके बाद अठारहवें ओवर में दो विकेट चटकाकर जीत की ओर बढ़ रही पंजाब की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। दूसरा, पंजाब ने लगातार विकेट 175 रन के टारगेट का पीछा करते हुए पंजाब ने लगातार विकेट गंवाए। टीम के टॉप ऑर्डर और मिडिल ऑर्डर में कोई बड़ी साझेदारी नहीं हो सकी। टीम की सबसे बड़ी साझेदारी 41 रनों की रही, जो जितेश शर्मा और हरप्रीत बरार के बीच आठवें विकेट के लिए हुई। तीसरा, ओपनिंग पार्टनरशिप विराट कोहली और फाफ डू प्लेसिस ने एक सौ सैंतीस रनों की ओपनिंग साझेदारी की। बेंगलुरु का पहला विकेट सत्रहवें ओवर की पहली बॉल पर गिरा। इस पारी में पंजाब के गेंदबाज नाकाम रहे। मैच एनालिसिस। पंजाब ने लगातार विकेट गंवाए, गेंदबाज भी नाकाम रहे। पहले बल्लेबाजी करने उतरी बेंगलुरु की ओर से फाफ डू प्लेसिस चौरासी रन और विराट कोहली उनसठ रन ने अर्धशतकीय पारियां खेली। शेष बल्लेबाज कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर सके। हरप्रीत बरार को दो, अर्शदीप सिंह और नाथन एलिस को एक एक विकेट मिले।
जवाब में पंजाब के ओपनर प्रभसिमरन सिंह सबसे ज़्यादा छियालीस रन बनाए, जबकि जितेश शर्मा ने इकतालीस रन की पारी खेली, लेकिन टीम को नहीं जिता सके। मोहम्मद सिराज ने चार ओवर में 21 रन देकर चार विकेट लिए। देखिए बेंगलुरु पंजाब मैच का स्कोर कार्ड। यहाँ जानिए कैसे गिरे किसके विकेट। ऐसे गिरे पंजाब के विकेट। पहला, पहले ओवर की दूसरी बॉल पर सिराज ने अथर्व तायडे को एलबीडब्ल्यू कर दिया। दूसरा, वनिंदु हसरंगा ने मैथ्यू शॉर्ट को तीसरे ओवर की पहली बॉल पर बोल्ड कर दिया। तीसरा, मोहम्मद सिराज ने चौथे ओवर की दूसरी बॉल पर लिविंगस्टोन को एलडब्ल्यूबी किया। चौथा, छठे ओवर की तीसरी बॉल पर सिराज ने हरप्रीत भाटिया को रनआउट कर दिया। पांचवां, दसवें ओवर की पांचवीं बॉल पर सैम करेन रनआउट हुए। उन्हें हसरंगा ने रनआउट किया। छठा, बारहवें ओवर की तीसरी बॉल पर वेन पार्नेल ने प्रभसिमरन सिंह को बोल्ड कर दिया। सातवां, तेरहवें ओवर की पांचवीं बॉल पर वनिंदु हसरंगा ने शाहरुख खान को दिनेश कार्तिक के हाथों स्टंप कराया। आठवां, अठारहवें ओवर की तीसरी बॉल पर सिराज ने हरप्रीत बरार को बोल्ड कर दिया। नौवां, अठारहवें ओवर की आखिरी बॉल पर सिराज ने नाथन एलिस को बोल्ड कर दिया। दसवां, उन्नीसवें ओवर की दूसरी बॉल पर हर्षल पटेल जितेश शर्मा को शहबाज अहमद के हाथों कैच कराया। ऐसे गिरे बेंगलुरु के विकेट। पहला, सत्रहवें ओवर की पहली बॉल पर हरप्रीत बरार ने कोहली को विकेटकीपर जितेश शर्मा के हाथों कैच कराया। दूसरा, सत्रहवें ओवर की दूसरी बॉल पर बरार ने मैक्सवेल को अथर्व तायडे के हाथों कैच कराया। तीसरा, अठारहवें ओवर की तीसरी बॉल पर नाथन एलिस ने फाफ डू प्लेसिस को सैम करेन के हाथों कैच कराया। चौथा, उन्नीसवें ओवर की आखिरी बॉल पर दिनेश कार्तिक को अर्शदीप सिंह ने अथर्व तायडे के हाथों कैच कराया। अब देखिए कोहली से जुड़े रोचक फैक्ट। कोहली ने टी बीस में कप्तानी करते हुए 6500 रन बनाए। वे ऐसा करने वाले पहले कप्तान बने हैं। विराट कोहली ने अपनी पारी में पाँच चौके जमाए। उनके आईपीएल में 600 चौके पूरे हो चुके हैं। यहाँ से लाइव कवरेज। पहले पंजाब की पारी। पंजाब को शुरुआती झटके, उनचास रन बनाए। पावरप्ले में पंजाब को शुरुआती झटके लगे। टीम ने उनचास रन बनाने में चार विकेट गंवा दिए। मोहम्मद सिराज ने बेंगलुरु को दो विकेट दिलाए। यहाँ से बेंगलुरु की पारी। कोहली डू प्लेसिस के बीच शतकीय साझेदारी। कप्तान विराट कोहली और फाफ डू प्लेसिस ने बेंगलुरु को मजबूत शुरुआत दी। दोनों ने अट्ठानवे बॉल पर एक सौ सैंतीस रन की साझेदारी की। कोहली ने जमाया अड़तालीसवां अर्धशतक। पाँच सौ छप्पन दिन बाद बेंगलुरु की कप्तानी कर रहे विराट कोहली ने लीग में अड़तालीसवां अर्धशतक जमाया। उन्होंने 40 बॉल पर 50 पूरी की। विराट ने सीजन का चौथा अर्धशतक जमाया है। कोहली ने सैंतालीस बॉल पर 125.53 की स्ट्राइक रेट से उनसठ रन बनाए। कोहली की पारी में पाँच चौके और एक सिक्स शामिल था। उनके आईपीएल में 600 चौके भी पूरे हो गए।
डू प्लेसिस ने 31 बॉल पर जमाया अर्धशतक। फाफ डू प्लेसिस ने लीग करियर का उनतीसवां अर्धशतक जमाया। मौजूदा सीजन में ये डू प्लेसिस का चौथा अर्धशतक है। उन्होंने 31 बॉल पर 50 पूरी की। इतना ही नहीं, डू प्लेसिस ने इस सीजन में 300 रन भी पूरे कर लिए हैं। वे ऐसा करने वाले पहले बल्लेबाज बने हैं। प्लेसिस ने छप्पन बॉल पर एक सौ पचास दशमलव शून्य शून्य के स्ट्राइक रेट से चौरासी रन बनाए। इस पारी में पांच चौके और पांच छक्के शामिल रहे। रेगुलर कप्तान के बिना उतरी दोनों टीमें। दोनों ही टीमें अपने अपने रेगुलर कप्तान के बिना खेल रही हैं। बेंगलुरु की कप्तानी विराट कोहली कर रहे हैं, तो पंजाब की कमान सैम करेन के हाथों में है। कोहली पाँच सौ छप्पन दिन बाद कप्तानी कर रहे हैं। बेंगलुरु की टीम में कोई बदलाव नहीं हुआ है, जबकि पंजाब दो बदलाव के साथ उतरी है। लिविंगस्टोन और एलिस की वापसी हुई है। दोनों टीमों की प्लेइंग माइनस ग्यारह। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु, विराट कोहली कप्तान, Faf du Plessis, Mahipal Lomror, Glenn Maxwell, Shahbaz Ahmed, Dinesh Karthik wicketkeeper, Wanindu Hasaranga, Harshal Patel, Mohammed Siraj, Wayne Parnell और Suyash Prabhudessai. Impact player Vijay Kumar Vyshak, David Willey, Karan Sharma, Akash Deep और Anuj Rawat. Punjab Kings, Sam Curran कप्तान, Matthew Short, Harpreet Singh Bhatia, Liam Livingstone, Atharva Taide, Jitesh Sharma wicketkeeper, Shahrukh Khan, Harpreet Brar, Nathan Ellis, Rahul Chahar और Arshdeep Singh. Impact player Prabhsimran Singh, Mohit Rathee, Shivam Singh, Rishi Dhawan, Sikandar Raza. Head to head में पंजाब आगे। पंजाब और बेंगलुरु के बीच अब तक कुल 30 मैच खेले गए हैं। Overall head to head record में पंजाब आगे है। सत्रह में पीबीकेएस और तेरह में आरसीबी को जीत।